BMC election पर आती हूं कब करेंगे इतना delay कर दिया क्यों किया हमारे हाथ में नहीं है हमने delay नहीं किया हम लोग भी चाहते हैं चुनाव हो ऐसा है कि उद्धो जी की ही party ने कई petitions की है एक reservation की भी petitions चल रही थी यह सारी petitions court ने एक साथ tag कर दी और एक status quo दिया उस status quo के कारण चुनाओ नहीं हो पा रहे है तो court जिससे में status quo विड्रो करेगा और judgment देगा तभी वो हो पाएगा इसलिए जब लोग हमको पूछते हैं और मुझे तो बहुत आश्चर होता है उद्धो जी कहते हैं कि आप election क्यों नहीं करते हैं आप लोगों ने petition किये आप व Supreme Court और मैं यह मानता हूं कि October November तक केस का फैसला आ जाएगा और चुनाओ भी हो जाएगा और हम भी चाहते हैं चुनाओ जाएगा इसी साल हम मुझे लगता है देखे इस इस प्यूर गेस बिकॉस आ बिंग ऑ लॉयर मैं जब किसी केस के और देखता हूं तो साधर अन्टा ज लोगशिव सेने के साथ में लड़ेंगे और MVA क्या है आप समझते हैं कि वो अलग-अलग लड़ेंगे कि साथ क्योंकि वहां से अलग-अलग स्टेटमेंट्स आ रही हैं मुझे यह लगता है कि MVA जो है स्ट्रेटेजिक अलाइंस करेगा स्ट्रेटेजिक अलाइंस का काई के साथ मेसेजिंग कैसे जाती है देखे पॉलिटिक्स में दिनने पहले होता है मेसेजिंग बाद में होता है मुंबई 150 का जो स्लोगन है इस इस तिल ओन हां अंड़ प्रचेंट सॉन नदाजी ने स्लोगन दिया था हाज हम मुंबई मुंबई जीतेंग अच्छे तरि है ही तो उसके भरोसे हम वोट नहीं मांगते हैं हम वोट तो विकास के भरोसे मांगते हैं और पिछले भी चुना में आपने देखा होगा जिस समें मैंने पोल कैंपेंग लीड किया था और हमने एक बड़ी जंप मुंबई में ली थी उस समय भी पूरे भाषण में मेरे मै सिर्फ विकास के बात करता था Always